Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ये हमारा दूसरा पार्ट है और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, पहले पार्ट में आप लोगों ने सीखा किस तरीके से हम नेसेसरी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे, उसको इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद एनपीएम के थ्रू अपने मशीन में कैसे एंगुलर का प्रोजेक्ट इंस्टॉल करेंगे। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बता, बताया था कि कैसे प्रोजेक्ट इंस्टॉल करते हैं, उसे कैसे रन कराते हैं, तो I hope कि आप सभी लोगों ने कर लिया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें कमेंट दें, हम आपका मशीन एनी डेस्क पे लेके आपके मशीन पे हम खुद एंगुलर इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। इससे ज़्यादा और हेल्प नहीं कर सकते, यही बहुत हेल्प है, ठीक है, आपके लिए। तो चलिए आज हम देखते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं नया, ठीक है। तो एंगुलर का जैसा कि Ecommerce application है, मैंने बताया था कि यहाँ पर हम बायर, वेंडर इस तरीके की चीज़ों को यहाँ पे हैंडल करेंगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक एडमिन भी डैशबोर्ड बनाया जाए, एक एडमिन पैनल भी बनाया जाए, जो कि एडमिन भी एटलीस्ट उसे देख सकता है कि कौन सा यूज़र है, मतलब कौन सा बायर है, वो सारी चीज़ को देख सकता है, ठीक है। तो एक नया दिमाग में आइडिया आया है, तो मैं सोच रहा हूँ कि इसी प्रोजेक्ट में इस सारी चीज़ों को भी इम्प्लीमेंट करूँगा, ठीक है। तो प्लीज़ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है। अगर आप पहले से सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारा, मैंने पिछले वीडियो में लोकल होस्ट 4200 जब मैंने अपना नया प्रोजेक्ट रन किया था तो हमें एक यूआरएल मिला था लोकल होस्ट 4200, जैसे कि आपको टर्मिनल पे ऐसा दिख रहा होगा, ठीक है। और उसके बाद जब आप ब्राउज़र पे देखे होगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखा होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, आज क्या देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आज हम लोग कंपोनेंट्स बनाएंगे, मॉड्यूल्स बनाएंगे, सर्विसेज बनाएंगे, इंटरफेस बनाएंगे और यहाँ तक कि डायरेक्टिव भी बनाएंगे। मतलब ये सब कंपोनेंट्स जनरेट करेंगे with help of CLI, services generate करेंगे with the help of CLI। तो सारी चीज़ों को हम जनरेट कर लेते हैं एक बार में, जो जो necessary module, component, service, directive वगैरह है, इन सारी चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही सारी चीज़ सीखने को मिलेगी। मतलब कहने का मतलब है ये पूरे कंप्लीट प्लेलिस्ट में आपको पूरा का पूरा एंगुलर का कॉन्सेप्ट क्लियर करके रख दूंगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है। बस आपको करना यह है कि आपको प्रॉपर वीडियो को देखना है, जो भी डाउट्स हो कमेंट करना है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, नहीं पसंद आ रहा तो आपको क्या नहीं पसंद आ रहा है उसमें मैं बताने का तरीका थोड़ा चेंज करूँगा, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों पे हम कवर करेंगे, ठीक है। तो चलो, हमने एक नोटपैड पे सारे के सारे कंपोनेंट्स एंड मॉड्यूल लिख रखे हैं, मॉड्यूल वाइज कैसे कैसे हमें काम करना है, कैसे कंपोनेंट्स बनाना है, कैसे सर्विसेज बनानी है, तो वो सारी चीज़ें हमने लिख रखी है और इसी के बेसिस पे हम अपना आगे वर्क करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा क्रिएट इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स है उसको क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हमें इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स 4 लगे हैं, 4 मॉड्यूल्स लगे हैं, जैसा कि पहला है एडमिन, और दूसरा है कोर, तीसरा है कस्टमर और चौथा है शेयर्ड, ठीक है। ये चार मॉड्यूल होंगे हमारे पूरे के पूरे एप्लीकेशन में। उन चारों मॉड्यूल्स के अंदर कुछ कंपोनेंट्स होंगे जो कि आपको मेन कंपोनेंट्स में आएंगे, जो कि बाहर ही रहेगा, किसी किसी मॉड्यूल्स के अंदर ये कंपोनेंट नहीं रहेगा। और बाकी मॉड्यूल वाइज यहाँ पर components and services and etcetera, मतलब इंटरफेस, ऑब्जेक्ट, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो चलो इसको बनाने के लिए सबसे पहले बहुत ही नेसेसरी है कि आप इसको बनाओगे कहाँ पे, कैसे बनाओगे, ये चीज़ समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम विंडो डी प्रेस करते हैं, आ जाते हैं अपने मेन डेस्कटॉप पे, ठीक है। तो ये रहा हमारा फोल्डर जिस पे हम कल वर्किंग किए थे, मतलब पिछले वीडियो में, और ये एंगुलर ई कॉमर्स नाम से प्रोजेक्ट बनाए थे। तो इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। और ये जो पाथ है यहाँ पे एक बार सिंगल टाइम टैप करेंगे तो ऑल सारा का सारा ऑल सिलेक्टेड हो जाएगा पूरा पाथ, ठीक है। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है सी एम डी, लिख कर एंटर कर देना है, तो आपको टर्मिनल ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि टर्मिनल ओपन हो गया, अब बाकी पीछे जो हमारा ये फोल्डर का ओपन हुआ है इसको हम मिनिमाइज़ कर देते हैं। अभी सिर्फ हमारा टर्मिनल है, ठीक है। और आपको एक चीज़ और दिखाते हैं, अपने विजुअल स्टूडियो कोड पे आते हैं तो भी आप देख लो एस आर सी फोल्डर के अंदर, ऐप फोल्डर के अंदर अभी हमारे पास कोई अ, अ, मतलब और कोई फोल्डर, अनदर फोल्डर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम अपने यहाँ पे क्या करेंगे, मॉड्यूल बनाएंगे कमांड के थ्रू और देखेंगे कि क्या यहाँ पर लिस्टेड होता है कि नहीं, ठीक है। तो हम इसको ऐसे ओपन रहने देते हैं, इसको थोड़ा सा हम हल्का सा और ऐसे कर लेते हैं रिसाइज, ठीक है। और एक साइड इसको भी, इसको मिनिमाइज़ करते हैं, मतलब मिनिमाइज़ नहीं, थोड़ा सा साइज़ इसकी छोटी रखते हैं और इसको ऐसे साइड में रखते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको रियल टाइम में भी दिखाता चलूँगा और जो हमने नया टर्मिनल ओपन किया उसको भी यहीं पे ओपन कर लेते हैं। परफेक्ट, हमारे पास तीनों चीज़ तीनों चीज़ सामने दिख रही है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्रिएट इंपोर्ट मॉड्यूल को देखेंगे, ये चारों मॉड्यूल बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको पूरा पूरा हम सिलेक्ट करेंगे, सिर्फ पहला वाला, और इसको हम कंट्रोल सी के साथ कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद अपने ब्राउज़र पे पेस्ट करेंगे, सॉरी ब्राउज़र करें, हम अपने टर्मिनल पे पोस्ट पेस्ट करेंगे और उसके बाद इंटर हिट कर देंगे। उसके बाद हम वेट करेंगे, देखेंगे क्या यहाँ एक कोई फोल्डर जनरेट होता है और क्या यहाँ कोई मॉड्यूल जनरेट होता है कि नहीं। कुछ सेकंड वेट करना है। फर्स्ट टाइम मशीन थोड़ा सा टाइम लेती है जनरेट करने में, एक बार जनरेट कर दिया तो फिर फटाफट जनरेट होता रहेगा, ठीक है। तो देखते हैं कितनी कितना टाइम लेता है, कितना टाइम कंज्यूम करता है। वैसे मैं बता दूं, मेरे जो अभी मशीन पे काम कर रहा हूँ बहुत पुरानी है, ठीक है। तो ऑल राइट, यहाँ पर हमारा मॉड्यूल जनरेट हो गया है, देख सकते हो एडमिन फोल्डर ऑटोमेटिकली आ गया है और इसके अंदर ये वाली फाइल भी आई है admin dot module dot T S. Perfect, ये सही था। दूसरा मॉड्यूल बनाते हैं, जन कोर मॉड्यूल, इसको भी हम कॉपी किए सिलेक्ट करके और अगेन हम पेस्ट करके इंटर हिट कर दिए।
ये भी मॉड्यूल हमारा बन के तैयार हो जाएगा। इसमें देखो तुरंत हो गया। अब तीसरा मॉड्यूल भी इसी तरीके से हम सिलेक्ट करते हैं, कॉपी करते हैं और तीसरे मॉड्यूल को भी हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। तो हमारा ये तीसरा मॉड्यूल भी बन के तैयार हो जाएगा। हो गया, देखो तीन फोल्डर आ गए। और लास्ट चौथा मॉड्यूल, इसको भी हम कॉपी करते हैं और हम इसको पेस्ट कर देते हैं और इंटर हिट करते हैं। तो ये चार के चारों मॉड्यूल तैयार हो गए। अब पहली चीज़ मैं बता देता हूँ इन चारों मॉड्यूल को जनरेट कैसे किया, इसका काम कैसा था। एनजी जो होता है हमारा एंगुलर का कमांड होता है। एंगुलर के अंदर जो जनरेट होता है, जो जनरेट कीवर्ड होता है, चाहे इसे जी लिखो चाहे जनरेट पूरा लिखो, सेम वर्क करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, जनरेट करेगा। क्या जनरेट करेगा, मॉड्यूल। मॉड्यूल भी एक कमांड समझता है कि हमारे एंगुलर के अंदर एक मॉड्यूल होता है, उसको मुझे जनरेट करना। उसके बाद ये जो मैंने नेम दिया है, ये नेम जो होता है इसको आप कुछ भी दे सकते हो, ठीक है। चाहो आप यहाँ पे यूज़र लिख सकते हो, चाहे एडमिन लिखो, जो नेम दोगे उसी नेम से एक फोल्डर बनेगा और मॉड्यूल जनरेट होगा। चलो इसके अंदर हम दिखाते हैं, एडमिन के अंदर ये देख सकते हैं फाइल बन गई है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये चार मॉड्यूल हमारा यहाँ पे जनरेट हो गया है। अब आते हैं नेक्स्ट की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट में क्या लिखा है हमने, इसको हम एक सेकेंड, इम्पोर्टेंट मेन कंपोनेंट, ठीक है। अब देखो ये चार जो फोल्डर जनरेट हुए हैं ये मॉड्यूल वाइज हैं, ठीक है। अब ये कुछ कंपोनेंट्स मैं जनरेट करूँगा, ये भी ऊपर ही लिस्टेड होंगे, ठीक है। चलो इसे दिखाते हैं। इसको मैंने कॉपी किया और इस कमांड को, इस कमांड का नेम मैं बता देता हूँ, N G, G for generate, C for component, और ये होम मैंने नेम दिया, होम नाम से कंपोनेंट जनरेट होगा, ठीक है। तो अब देखते हैं ये होम नाम से कंपोनेंट जनरेट करता है कि नहीं। यहाँ पे ये भी फोल्डर अभी लिस्टेड हो जाएगा। ये देखो होम नाम का फोल्डर लिस्टेड हो गया। इसी तरीके से ये चारों के चारों क्रिएट कर लेते हैं। तो नेक्स्ट मैंने हिट किया और जैसे इसको हिट किया ये भी जनरेट हो गया। अब देखो एक चीज़ देखो, जब मैंने मॉड्यूल जनरेट किया तो ओनली सिंगल फाइल बनी, लेकिन जब मैं कंपोनेंट जनरेट कर रहा हूँ तो चार फाइलें बन रही, एक एच टी एम एल, एक स्पेक डॉट टी एस, एक डॉट टी एस और एक सी एस एस की, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना। जब मॉड्यूल बनता है तो एक फाइल बनती है और जब कंपोनेंट्स बनते हैं तो मल्टीपल फाइल्स बनती हैं, ठीक है। और ये लास्ट यूज़र प्रोफाइल का भी मैं कॉपी करता हूँ और ये ये भी हमारा मॉड्यूल बनके तैयार हो गया, ठीक है। ये सारे कंपोनेंट्स हमारे जनरेट हो गए। आप हायरार्की देख सकते हैं, इसकी बहुत प्यारी हायरार्की अभी बनने वाली है, ठीक है। लास्ट में आपको सारे के सारे हायरार्की कंप्लीट दिखाऊंगा, आप समझ जाओगे कि इस पर कितना ज़्यादा काम होने वाला है आगे, ठीक है। ये हो गया, ये भी सेक्शन हमारा डन हो गया। तो अब इसको हम करते हैं क्रिएट इम्पोर्टेंट मॉड्यूल। वन सेकेंड, इसको थोड़ा सा मैं माउस से ऐसे कर लेता हूँ। Okay, module wise component and services, perfect. अब देखो, अभी देखो एडमिन के अंदर आपको क्या दिख रहा है, single admin module dot T S ना। अब मैं बनाने चल रहा हूँ मॉड्यूल के अंदर component with the help of command, ठीक है। तो सिंपली इसको मैं उठाऊंगा, ऐसे कॉपी करूंगा और अगेन यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। अब ये हमारा एडमिन के अंदर कंपोनेंट्स बनाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो एक और फोल्डर आ गया। इसके अंदर ओपन करोगे तो चार चार फाइल से आ चुकी हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अब हम इसको फटाफट बना लेते हैं, क्योंकि बराबर आपको आपसे बोलते रहेंगे, समझाते रहेंगे एक लाइन, तो आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा। तो इसको करते हैं मिनिमाइज, इसको करते हैं साइड में और इसको करते हैं इस साइड में, ठीक है। और फटाफट इसको हम बनाते हैं। इसको सिलेक्ट किए और सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दिया। वो जब तक बन रहा है तब तक इसको मैं कॉपी करके रखता हूँ। देखो बन गया, एडमिन लॉगिन बन गया। अब उसके बाद यूज़र क्रड, अब जब तक यूज़र क्रड बन रहा है इधर इसको मैं सिलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। देखो यूज़र क्रड भी बन चुका है। अब हम एडमिन के अंदर सर्विस बना रहे हैं। सर्विस करने, सर्विस का कमांड ध्यान से देख लो, N G G for generate, S for service, और उसके बाद एडमिन फोल्डर के अंदर एक सर्विसेज नाम का फोल्डर बनेगा, उसके अंदर एडमिन नाम से हमारा सर्विस क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमारा डन हो गया, चारों पार्ट, एडमिन वाला सेक्शन कंप्लीट। अब आते हैं हम कोर पे, ठीक है। हम इसी टर्मिनल पे सारे के सारे फोल्डर क्रिएट करेंगे, मतलब सारे के सारे फाइल्स वगैरह सब क्रिएट करेंगे। तो इसको करते हैं कॉपी और उसके बाद यहाँ पर हम सर्विस बनाएंगे, N G G for generate, S for service, core folder के अंदर सर्विसेज नाम के अंदर ए पी आई नाम का सर्विस जनरेट करेगा, ठीक है। तो ये भी हमारा सर्विस जनरेट कर दिया। अब हम बनाने वाले हैं interceptor H T T H T T P name से। तो इसका कमांड है N G generate interceptor. Interceptor का शॉर्टकट नहीं है तो इंटरसेप्टर इसलिए मैंने यहाँ पे पूरा लिख रखा है, ठीक है। तो इंटरसेप्टर कोर के अंदर इंटरसेप्टर नाम का फोल्डर बनेगा, उसके अंदर एच टी टी पी नाम से इंटरसेप्टर बनाएगा। इंटर किया। अब देखो यहाँ पे कितनी फाइलें जनरेट होती है ये देखना मस्ट है। तो यहाँ पे भी दो फाइलें जनरेट हुई, H T T P interceptor dot T S और interceptor dot spec dot T S, ठीक है।
परफेक्ट। अब देखो यहाँ पे मैंने एक आ, लिखा है make models in core folder name object model dot T S. तो यहाँ पर एक कोर फोल्डर के अंदर हमें एक मॉडल बनाना पड़ेगा, ठीक है। मॉडल फोल्डर के अंदर बनाना पड़ेगा ऑब्जेक्ट मॉडल डॉट टी एस। इसको हम यू आई से करेंगे, तो इसको अभी स्किप करते हैं, ये वाला पार्ट हो सकता है आगे हम बनाएं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम बायर वाले सेक्शन पे। तो फटाक से इसको हम करते हैं कॉपी और इसे भी करते हैं यहाँ पर टर्मिनल पे पेस्ट। एंटर किए, ये हमारा कंपोनेंट बन के तैयार हो रहा है, बन गया। उसके बाद ये भी कॉपी किया मैंने और इसको भी मैंने दिया, ये भी हमारा बन के तैयार हो गया, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे ये वाला कमांड कॉपी, इसको भी हम किए पेस्ट। अगर आपको ये वाली टेक्स्ट फाइल चाहिए तो आप प्लीज़ हमें कमेंट में दीजिए, हम इसको अपलोड कर देंगे और आप वहाँ से पिक कर लेना, ठीक है। अगेन हम बनाते हैं सर्विस, सर्विस कस्टमर के लिए, तो यहाँ पे भी मैंने दिया सर्विस और ये भी हमारा बन के तैयार हो गया। अभी सब पूरा बन जाएगा तो आपको अपना ये विजुअल स्टूडियो कोड ओपन करके दिखाऊंगा सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये भी हमारा बन के तैयार हो गया और अब लास्ट में शेयर्ड के अंदर जो जो हमें बनाना है वो बचा है, तो इसको मैं करता हूँ कॉपी और यहाँ पर करता हूँ पेस्ट। बेसिकली ये डायरेक्टिव है, डायरेक्टिव का कमांड देख लो, N G, G for generate, D for directive, इसका शॉर्टकट है तो इसलिए मैंने इसका शॉर्टकट यहाँ पे लिख दिया था, ठीक है। बाकी कंपोनेंट्स वगैरह तो आप लोग जान गए हो। यहाँ पे मैंने फुटर कंपोनेंट बनाया, उसके बाद मैंने यहाँ पर हेडर कंपोनेंट का कमांड दिया, हेडर बन रहा है हमारा। नाउ मैं दूंगा पेज नॉट फाउंड का, पेज नॉट फाउंड हमारा बन रहा है। अब यहाँ पे हम चार सर्विसेज क्रिएट करेंगे, एक ऑथ के लिए पहले एक ऑथ गार्ड क्रिएट करते हैं, उसके बाद लॉगिन एंड साइन अप का सर्विस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे प्रोडक्ट का सर्विस क्रिएट करेंगे शेयर्ड फोल्डर के अंदर, और उसके बाद फाइनल हम यहाँ पे यूज़र का सर्विस क्रिएट करेंगे। सो ऑल डन।
सारी चीज़ें हमारी कंप्लीट हो गई हैं, सारे फाइल एंड फोल्डर्स आ चुके हैं। ओके, आप देख सकते हो जब मैं अपना टर्मिनल आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हो यहाँ पे कितने सारे कंपोनेंट्स, फाइल एंड फोल्डर बना चुका हूँ मैं, ठीक है। तो ये सारे अभी मैंने क्रिएट किए हैं और इन सारों पे हम वर्क करने वाले हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियोस में। तो आज की इस वीडियो में मुझे यही बनाना था सारे के सारे with the help of C L I, मतलब कमांड लाइन इंटरफेस। अब आपको दिखाते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में हायरार्की, और आप देख सकते हो ये सारे आ चुके हैं। एडमिन के अंदर एडमिन डैशबोर्ड है, एडमिन लॉगिन है, सर्विसेज है, सर्विसेज के अंदर सर्विसेज मिलेगा, यूज़र क्रेड, ठीक है। ये एडमिन पैनल हो गया। उसके बाद ये कॉन्टैक्ट अस का पेज है, यहाँ पे कोर के अंदर आपको इंटरसेप्टर मिलेगा, सर्विसेज मिलेगी एंड कोर मॉड्यूल मिलेगा, ठीक है। कस्टमर के अंदर आपको बायर मिलेगा, बायर के अंदर जाओगे तो बायर का डैशबोर्ड, चेकआउट मिलेगा, सेलर फोल्डर मिलेगा, सेलर के अंदर सेलर डैशबोर्ड मिल जाएगा, सर्विसेज मिल जाएगी और आपको sign in and sign up का कंपोनेंट मिलेगा। और उसके बाद आते हैं अपने होम कंपोनेंट पे, तो आपको होम होम कंपोनेंट दिखेगा। यहाँ प्रोडक्ट में प्रोडक्ट कंपोनेंट दिखेगा। शेयर्ड फोल्डर के अंदर डायरेक्टिव है, डायरेक्टिव मैंने बनाया है। लेआउट के अंदर आपको तीन फोल्डर मिलेंगे, footer, header and page not found का। और उसके बाद शेयर्ड फोल्डर के अंदर सर्विसेज के अंदर चार सर्विसेज हैं, auth guard, login sign up, product and user का, ठीक है। तो ये सारे के सारे चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी हैं और यूज़र प्रोफाइल में नॉर्मल एज यूजुअल कंपोनेंट है, ठीक है। तो ये सारी हमारी हायरार्की है, कंप्लीट फोल्डर जनरेट हो चुके हैं, सारे के सारे तैयार हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम प्लान करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में आपको क्या बताना है। इतना मिनिमल, इतना सिंपल तरीके से बताएंगे कि आप कोई भी प्रोजेक्ट हैंडल कर सको आसानी से, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो लंबी हो रही है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care.